आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते, सलाम, आपके अपने चलनल नेचल स्किप्ट में मैं इंडू, आप सभी का स्वागत करती हूँ, कैसी है आप सब लग, उमीद है कि ठीक होंगी, और अच्छी दर से अपना ख्याल भी रख रहे होंगी, आज की वीडियो रिक्वेस्टे लेता है, तो ऐसा क्यों होता है, और क्या कुछ उपाय करके आप अपने बच्चे को ब्रेश्ट सक्करना सिखा सकती है, आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक पर जानकारी देने जा रही हूँ, तो चलिए फटा-फट वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो स्टार्ट क करिए, आप लोग जब वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, तो हमें ऐसा लगता है कि हमारी मेहनत भी खराप जाती है, और मन भी तोट जाता है, तो प्लीज वीडियो पसंद आती है, तो लाइक का बटन जरूर हिट करिएगा, चैनल पर अगर आप न्यू है, तो वीडियो क उसको जरूर सेयर कर दिया करिए, या फिर जो प्रेगनेंट महलाए होती है, ताकि उनकी भी खेल्प हो जाए, तो चलिए, फटा फट में बता देती हूं कि आप गल्ती कहां करती है, देखिए, जब बच्चा जन्म लेता है, उस समय में खुद का एक्सपरियेंस बताती अभी जल्दी में ही मेरे सिष्टर जो थी, उनकी बेटी को बच्चा हुआ, और क्योंकि वो निव मदर है, तो उसे नहीं पता चलना था कि क्या करना चाहिए, और बच्चे को भूख लगी हुई थी, वो ब्रेष्ट अपना बच्चे की मुह में डाल रही थी, और वो सक न समझ में आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए, तब ही उसकी ममी यानी जो मेरे सिष्टर थी, उन्होंने कहा कि तुम खुद भी रो रही हुँ, बच्चा भी रो रहा है, या तो तुम खुद रो लो, या तो फिर बच्चे को रो लें दो, और नहीं तो तुम इसे दूद प पकड़ा, और थोड़ी तेर तक उसके मुह में वो ब्रेश्ट का जो है एलोरा का भाग वहाँ पर दबाया, तेखिए ये प्रोसेस करना है, तो आप इस बात को जरू धियान रखिए, कि आसपास कोई जिन्स ना हो, और अगर हो तो जैसे आपकी अस्वेंड है, तो कोई ब आपका जो बॉड़ी है, क्योंकि जब फर्ष्ट बेबी जन्म लेता है, तो उस समय पहले तो पेट मे रहता है, तो उसे अनकमफर्टेवल होता है, तो इसलिए जब स्टार्टिंग आप कर रही है, तो इसमें कोजिस करिए कि आसपास कोई ना हो, एक दम एकांत जगह हो, आपका बेडरूम हो, या फिर अगर आप अभी तक होस्पीटल में हैं, तो कमरे में अगर आप हैं, तो बहुत अच्छी बात है, अनथा आप जो मतलब सिश्दर होती है, नर्स होती है, उनका साहरा लेजिए, और उनसे कहिए, जैसे कि अगर जनरल वाड में हैं, तो भी मह पर परदे वगले लगे रहते हैं, और इस पेसल वाड रहते हैं, तो बहुत अच्छी बात होती है, तो इस तरह से कि कोई भी आसपास नहों, और आपको सहज महसूस नहों, आप खुद अनकर्फरटेबल नहों करें, और बच्छे को भी अनकर्फरटेबल नहोंने पाए, तो कपड़े बगर नहों हो, तो पिलाने में थोड़ी आसानिक होती है, अगर कुछ बच्छे जैसे कि पहले ही पकड़ लेते हैं, और सक करना भी सिख लेते हैं, लेकिन कुछ बच्छे नहीं कर पाते हैं, तो इसमें सिर्फ आपको उसमें हडबढाना नहीं है, ये बात त सही है कि आपकी डिलाषी गई रहती है, आप दिसमें थे नुए मदर हैं, तो आपको भी नहीं पता रहता है, क्या नहीं करना चाहिए, तो आपने भी सक्यूर बच्छा तेमिकिकल ही रहता है, और बच्छा पहर बीडियो तो बच्छ फिर कभी भी ब्रेश्विभिडिंग नहीं करता उसकी वजह देखिए क्या होता है चमत से आप जब बच्चे की मुह में दूठ डाल रही है या कोई भी स्टार्टिंग में ही चमत से दूठ पिला दिया तो बच्चे को डायरेक्ट वो दूठ उसको मिल गया उसके लिए आसानी हो गई उसे चूसना नहीं है बच्चा सब करता है और ब्रेश्ट सब नहीं करता है ऐसा क्या हूं? देखिए बटल जब भरती है और बटल को इस Сब बच्चा करता है दो जो बुन्त है कि इसमें होल होता है डायरेक्ट इसमें होल होता है आप जड़ driving रिश्ता हूँँ दूद आपको बॉटल की sat doodle का ऌत्ल है उसमें जो चेद है उस पर दिखाई ते जाएगा यही होता है कि जब बच्चे के मुँ में बाटल जाती है तो इस तरह से आप देती हैं तो उसमें जो छेद रहता है उसमें से दूध हलका सा बाहर आता है और बच्चे को पता चलता है कि इसमें से कुछ निकल ला है बच्चा उसको सक करना सुरू कर देता है और आपके breast में क्या होता है breast जो है उसमें से जो दूद आता है वो नसों में होता है direct उसमें ऐसा तो है नहीं कि ऐसा टेड़ा किया और गिरना सुरू हो गया अगर गिरता भी है तो आपको करभा वस्था के दवरान गिरता है और जिसमें आपकी delivery होती है उसमें पूरा दूद एक साथ में होने की वज़े से जैसे कि कोलेस्टरम दूद जो होता है वो जन होता है इसके वज़े से breast भी टाइट हो जाता है और दूद अपने आप निकल नहीं पाता है और बचे को पता नहीं है कि क्या चीज मेरे मुह में डाला जा रहा है तो ऐसे में आपको यही करना है कि आपको जैसा कि मेरी दिदी ने किया कि उसके मुह में उन्होंने breast का निपल डाला और उपर से C-A-R में पकड़ते वे breast को उन्होंने उसको निचोड़ना शुरू किया यानि हलका दबाओ दे करके बच्चे के मुह में दूद को गिराया तो उसे पता चला कि इसमें से दूद गिर रहा है और उसके पेट में जा रहा है तो उसे अच्छा लगा और उसने सब करना सुरू किया दो तिन बार ऐसा करने के बाद उन्होंने पकड़ा दिया उसे अब यहां पर मैं आपको इक बात और बता देती हूँ कि निपल भी नहीं बना होता है अधिकांस लड़कियां इसी गलस प्रामी में हो जाती है कि निपल तो बना ही नहीं है निपल इतना ज़्यादा निकला हुआ होना चाहिए यहां पर जो मैं बता रही है इतना ज़्यादा निकला हुआ होना चाहिए ऐसा आप लोग सोसते हैं लेकिन ऐसा होता नहीं है निपल इतना सा ही निकला रहता है इतना सा जो आप मेरा ये नाकून देखिए ये नाकून है इतना सा ही निपल रहता इतना सा जब बच्छा सक करना शुरू करता जब आप उसके मुह में अपना ब्रेश्ट पकडाती है ऐसे कमेंट अभी एक दो दिन पहले मुझे आये कि मैं आपने कहा कि ये लोरा के भाग तक को पकड़ाना है लेकिन मेरा बच्चा तो पूरा उसके मुँँ में जा ही नहीं रहा है क्योंकि वो सिर्फ निपल ही जो है उसके मुँँ में जाने भर को हो गया तो कोई बात ने अगर आपका बच्चा सक कर ले रहा है और आपको दर्द तो आप टेंसर मत लेज़े उसे पीने देजी लेकिन कोशिस करिए कि ठोड़ा उपर तके पगड़ें ताकि जो आपका निपल है वो क्रेक न होने पाई बच्चा जब निपल को सक करेगा तो निपल का जो skin होता है वो थोड़ा अलग होता है और जो बाकी बिरेश का skin होता है वो थोड़ा अलग होता है यानि यहाँ पर का जो skin होता है वो थोड़ा stopped होता है जबकि जो निपल की skin होती है थोड़ी सी कड़क होती है तो इसलिए अगे तक बच्चा पकड़े लेकिन अगर बच्चे की मुह में निपल है और बच्चा सी तरह से सक कर रहा है उसे कोई तकलीप नहीं है तो आपका निदिजी कोई बात नहीं बस जब बच्चा छोड़ेगा तो थोड़ा हलकी गुण गुणे पाने में सौप्ट कॉटन का कप करके और थोड़ा सा घी लगा लिजिए ताकि जो आपका निपल है वो क्रेक ना होने पाए ठीक है तो जो मैंने कहा कि बार बार आपको एक ही प्रोसेस करना है जब ही भी आप ऐसा मैं सुछी कि आपने एक बार उसे सिखा दिया तैसा कि में दिन किया उन्होंने उसे जब ब्रेष्ट को मुह में डाल करके हलका सा निचोड़ा उसके मुह में दूद गया तो उसके बाद उसको पकड़ा दिया मुह में और निचोड़ना बंद किया तो बच्चा धीरे-धीरे पीने लगा कि उसको पता चल गया कि इसमें से मुझे दूद मिल रहा है और फिर वो प पर मैं अपनी भावी की बच्चे की बात बता दू तो वह अच्छी तरह से सक करता था दूद अच्छी तरह से पीता था सब कुछ और एक बिन वह सो ही थी उसने अपना ब्रेश्ट ऐसे खोल दिया था कि बच्चा पीए गाओ खेल रहा है वह थकी हुई थे सो गई तो वह उ करना है कि जभी भी आप ब्रेश्ट पकड़ा रही है आपने देखा कि बच्चा सक करना भूल गया है तो फिर आप उसको वही प्रोसेस करके देजिए थोड़ा सा निपल उसके मुह में डालिए और उपर से आप खुद अपने हाथों के जरिए दवा करके उसके मुह में द अच्छा दस्बार ऐसा करेंगी आप तो फिर वो डेफिनिटली सिख लेगा लेकिन सिखाना अधिकांस बच्चों को जरूर पड़ता है तो आप इस बात को जरूर दिया लगी कि बच्चा अभी अभी इस दुनिया में आया है थोड़ा पेसेंस रखने के आपको जरूरत ह होती है ये तो मैं खुद बैं जानती हूं कि जब महिनाओं की डिल्वरी होती है तो वो खुद सारियरीग तकलीफ में होती है जाहे सीजिर headphone dishop तकलीफ होती ही होती है बहुता हे चाहि अंदर होती है स्वाराई में angeslड़ को खुड़ने समझा चाहिए नहीं तो ऐसे में थोड़ा अगर यह वीडियो मिल जाता है, इसे देखिए, समझेए, थोड़ा धैर रखिए, तुरंत ही बॉटल न पकड़ा दें, बॉटल से क्यों बच्छा सकरता है, मैं बता चुकी हूँ, थोड़ा बॉटल के मुँपर दूधाता है, उसे पता चल जाता है, और जब बॉटल से बच्छा सकर रहा है, जब कि यहां पर उसे फुड़ा घुटन महसूस होने लगती है, क्योंकि उसे तो पहले सही अच्छा फ्री बॉटल आपने पकड़ा दिया, या फिर किसी अन्य घर की मिम्बर ने पकड़ा दिया, तो उसे फिर नहीं होता है करने के लिए अच्छा, इसमें एक केस्टन और आया था, कि डॉक्टर ने मना किया है, इन्हें कि आप बॉटल से बच्चे को दूठ मत देजिए, तो मैं कब तक चमच से दूठ पिलाओ, देखिए, अगर आप ब्रेश्ट मिलका है, किसी कारवस अगर आपने चमच दिया है बच्चे को, कि सुरुआत में कोई option ही नहीं बच्चा है, तब आप बॉटल दे सकती है, लेकिन, कोसिस करिए, जदा तर अगर आप ब्रेश्ट मिलक बच्चे को दे रही है, तो आप ब्रेश्ट के ही जरिये दे, बॉटल लपकड़ाए, लेकिन अगर आप के लिए ऐसा है, कि जैसे बहुत जनको दूठ होता ही नहीं, कोई भी उपाय कर लो दूठ को नहीं हो पाता है, तो ऐसे में क्या करेंगी, कितनी दे तक आप चमल से पिलाएंगी, ऐसे में बच्चे का पेट नहीं भरेगा, तब आप बॉटल दीजिए, लेकिन बॉटल का एक लिमिट रखी है, यानि कि जैसे एक साल तक कि मैंने इस पर एक सेपल वीडियो दिया हुआ है, बॉटल जो ब्रेश्ट होता है, दोनों फिडिंग का क्या डिफ्रेंस होता है, क्या फाइदे और रहानिया होती है, इसमें मैं थोड़े से में आपको बता दे रही हूं कि बॉटल जो होता है, वो प्लास्टिक होता है, और प्लास्टिक जदा देर तक मुह में रखना, बच्चे के सेहत के लिए अच्छा नहीं है, बच्चे के जो लिफ्स होते हैं, उसका सेप बिगड़ जाता है, पहली बात, दूसरी बात, अगर डूट जो है बॉटल में का खतम हो गया, आप ध्यान नहीं दे पाएं, तो बच्चे के मुह में बहुत जदा यह अरजाने के संभावना होती है, तो इसलिए आप टाइम से जैसे कि आपने दूद दिया है बच्चे को आपको पता है, जैसे बच्चे के मुह में खाली बातल निकाल देजिए, बस थोड़ी साधानिया रखेंगी, तो बातल देने में कोई वांदा नहीं है, डॉक्टर अपनी तरफ से आपको इसलिए कहते हैं, ताकि आपके बच्चे के सुरच्छा हो सके और आपका जो ब्रेश्ट मिलका है, जो की बच्चे के सहयत के पहल जरूरी है, वो बच्चे को मिल सके, बस इतनी सी बात होती है, तो आई होब कि जो जहनकारी मैंने इस वीडियो में दी है, इससे आपको यह समझने में जरूर आसानी हो जाएगी, कि बच्चे को शक करना कैसे सिखाना है, बच्चा बॉटल क्यों सक करने लगता है, ब्रेश्ट को सक क्यों नहीं करता है, इसमें सावधानी आप जरूर रखिए कि जब ही भी ब्रा तो फिलाल पहना नहीं है, एक दो मैने तक आपको नहीं पहना होता है, क्योंकि वससे आपकी ब्रेश्ट की जो नसे होती है, वो संकुचित हो जाती है, तो इसलिए आप आशाना करें, और जभी भी ब्रेश्ट फिडिंग कराना सिखा रही बच्चे को यानी स्टार् वससे ग rij-ईचे की उपर हो, ऐसा नेख दोचा, लोग अगल बगल से बातचित करें डोट भेल है, या आपका अधा धियान है, जिसकी वज़र से आपका जाता सका है, बच बच्चे के लिए बहुत ज़्यातर की बच्छे को सख करना से ज compression को से एक तुरंसे बोटल या फ आपको प्रेश्ट में जो है कि एकदम से टाइट हो गया है पचा उसमें नहीं सकर पा रहा है तो ऐसी कंडिशन में थोड़ा बहुत दूद आप हाथ से निकाल करके बच्चे को चमत से या बॉटल से दे सकती है चमत से देजिए बॉटल से जहां तक हो सक्या वाट करिए वी देखने के लिए सभी का धाने मादेश्ट